हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, तो एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel Works Wonders में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं AEN 30% का जो एग्जाम हुआ था 25/6/2023 को, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस के बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। एस्टेब्लिशमेंट और फाइनेंस रूल से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन AEN exam 30% में जो पूछा गया तो उससे रिलेटेड। जो भी व्यूअर्स हमारे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का हमारा ये क्लास, जिसमें हम AEN 30% के बारे में क्वेश्चन जो पूछे गए थे एस्टेब्लिशमेंट और फाइनेंस से रिलेटेड, उससे डिस्कशन करेंगे। तो जो सबसे पहला था वो है which is the correct about C P G R A M S. C P G R A M S से रिलेटेड क्या सही है? तो निम्नलिखित में से C P G R A M S के बारे में क्या सही है? तो it is an online platform of citizen, it is क्या है, online platform citizen to lodge their grievances to public authorities. दूसरा ऑप्शन है it is a single portal connected to all ministry department of government of India and state. और तीसरा है it its full form is centralised public grievance address and monitoring system. तो ये तीन इंफॉर्मेशन दिए गए हैं C P G R A M S के बारे में। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑल अबव द अबव, क्या वो सही आंसर हो जाएगा? ऑल ऑफ द अबव सही आंसर हो जाएगा। ये क्या है? ये एक पब्लिक ग्रेवियंस सिस्टम है जिसमें क्या करते हैं आप कंप्लेन लॉन्च कर सकते हैं। दूसरा क्या है, इसमें सारे मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट कनेक्टेड हैं, जिसमें इंडियन, इंडियन गवर्नमेंट और साथ में उसके स्टेट के गवर्नमेंट भी कनेक्टेड थ्रू, कनेक्टेड हैं थ्रू अ सिंगल पोर्टल। और तीसरा जो इसका फुल फॉर्म है वो है centralised public grievance redress and monitoring system. तो हिंदी में देख लेते हैं, यह, यह क्या है, नागरिकों के लिए सार्वजनिक प्राधिकरणों को अपनी शिकायतें दर्ज करने का एक ऑनलाइन मंच है। दूसरा ऑप्शन है यह भारत सरकार और राज्यों के सभी मंत्रालय विभागों से जुड़ा एकल पोर्टल है। और तीसरा है इसका पूर्ण रूप जो है केंद्रीकृत लोक शिकायत निवारण और मॉनिटरिंग प्रणाली है। तो ये क्या है, तीनों ऑप्शन इस केस में क्या है, सही है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं, how much joining time is permissible in case of transfer on administrative ground at a distance of 1500 kilometre. तो जब भी क्या है ट्रांसफर होता है किसी एक स्टेशन से, किसी एक स्टेशन से क्या होता है दूसरे स्टेशन में ट्रांसफर होता है और क्या है उसके बीच का डिस्टेंस 1500 किलोमीटर, तो उस केस में क्या होता है, उस केस में कितने दिनों का ज्वाइनिंग टाइम दिया जाता है, तो उसका सही आंसर हो जाएगा 12 डेज। सही आंसर क्या हो जाएगा, 12 डेज, 12 दिनों का।
बारह दिनों का ज्वाइनिंग टाइम दे दिया दिया जाता है। अब है next question, as per which rule of the railway servant discipline and appeal rule 1968 the disciplinary authority may consider to impose a penalty without issuing a formal chargesheet. तो क्वेश्चन पूछा गया कि रेल सेवक अनुशासन और अपील नियम 1968 के किस नियम के अनुसार अनुशासनात्मक पदाधिकारी बिना औपचारिक चार्जशीट जारी किए जुर्माना लगाने पर विचार कर सकता है? तो जो अनुशासनात्मक प्राधिकारी है वो क्या कर सकता है, बिना चार्जशीट इशू क्या कर सकता है, पेनल्टी दे सकता है। तो वो कहाँ लिखा गया है, तो वो रूल नंबर 14 में। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, rule number 14, rule number 14 इसका सही आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट है the appropriate authority has the right to retire a government servant under rule F R five fifty six J it is. तो जो फंडामेंटल रूल 56 जे है, एफ आर क्या है, फंडामेंटल रूल के बारे में बात किया जाता है। तो फंडामेंटल रूल जो है 56 जे, यहाँ पे रूल नंबर कितना लिखा हुआ है, यहाँ 56 जे लिखा गया, उसके अंडर में कौन सा सही है, तो क्या है, क्या इसमें से कौन सा सही है, तो क्या है, it is a major penalty, एक पहला ऑप्शन दिया गया, दूसरा ऑप्शन दिया गया है ए माइनर पेनल्टी है, एक मेजर पेनल्टी है, तीसरा ऑप्शन दिया है it can be either of the two, और चौथा नंबर जो ऑप्शन दिया गया it is not a penalty. तो जो भी रिटायरमेंट होता है, जो सेवानिवृत्त करने का अधिकार है, rule number F R fifty six J, मतलब फंडामेंटल रूल जो है एफ आर फिफ्टी सिक्स के जे के तहत जो भी रिटायरमेंट होता है तो वो क्या है, पेनल्टी नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, it is not a penalty at all, it is not a penalty, या क्या है, दंड नहीं है। इसके अगेंस्ट में, इस रूल के अगेंस्ट में क्या है, जो भी सेवानिवृत्त होते हैं तो उसके वो क्या है, दंड के तौर पे नहीं होता, वो क्या है, नॉर्मल रिटायरमेंट है, जिसमें क्या है, अगर वो उच्चतम अधिकारी क्या कर सकता है, रिटायरमेंट करवा सकता है। नेक्स्ट है for a railway employee who is appointing authority. तो रेलवे एम्प्लॉय के लिए अपॉइंटिंग अथॉरिटी कौन है, तो एक रेल कर्मचारी के लिए नियुक्त पदाधिकारी कौन होता है, तो ऑप्शन दिया गया है उस सेवा या सेवा के ग्रेड में नियुक्त करने के लिए अधिकृत पदाधिकारी जिसमें रेल सेवक फिलहाल है। दूसरा ऑप्शन है उस पद पर नियुक्त करने के लिए अधिकृत पदाधिकारी जिसमें रेल सेवक फिलहाल है। तीसरा है वह पदाधिकारी जिसने रेल सेवक को ऐसी सेवा ग्रेड या पद पर नियुक्त किया है, या फिर उपरोक्त में सही। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा डी नंबर होगा, which whichever authority is the highest. तो वो क्या होगा, उसका अपॉइंटिंग अथॉरिटी होगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है who is the authority to impose a penalty of cut in pension to a railway employee. तो क्वेश्चन पूछा गया है कि रेलवे कर्मचारी को कट इन पेंशन जुर्माना लगाने वाला पदाधिकारी कौन होता है? तो इसका सही आंसर होगा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। किसी भी रेलवे कर्मचारी का जो पेंशन कट करना है तो उसका अधिकार किसके पास है? भारत के राष्ट्रपति के पास है। इसका सही आंसर हो जाएगा भारत के राष्ट्रपति हो जाएगा। अब नेक्स्ट है after how many years the commuted portion of pension is restored from the date of the receipt of the commute pension. तो क्वेश्चन पूछा गया है कम्यूटेड पेंशन की प्राप्ति की तारीख से कितने वर्षों के बाद पेंशन का परिवर्तित भाग फिर से चालू कर दिया जाएगा? तो इसका सही आंसर जो होगा फिफ्टीन ईयर्स। कितना हो जाएगा? फिफ्टीन ईयर्स इसका सही आंसर हो जाएगा, पंद्रह साल हो जाएगा। सही आंसर क्या है? पंद्रह साल। नेक्स्ट है what is the full of full form of C G E G I S. तो इसका फुल फॉर्म क्या है? तो इसका सही फुल फॉर्म जो है वो है central government employee group insurance scheme. इसका सही आंसर क्या है? Central government employee group insurance scheme, केंद्रीय सरकार कर्मचारी समूह बीमा योजना, केंद्र सरकार कर्मचारी समूह बीमा योजना जो है इसका फुल फॉर्म है। अब नेक्स्ट है in the receipt of interest on the provident fund which statement is correct. तो यहाँ पे पूछा गया है कि भविष्य निधि पर ब्याज के संबंध में कौन सा कथन सही है। अगर कोई भी प्रोविडेंट फंड के अगेंस्ट में क्या है लोन लेना है, इंटरेस्ट लेना है, तो उसके केस में क्या है, उस केस में कौन सा कथन सही है? तो पहला है date of deposit shall be first day of the month in which it is recovered. दूसरा है if PF amount is forwarded by the subscriber date shall be deemed to be first day of the month of receipt if required by the account officer before the fifth day of the month. मतलब क्या है कि यदि पीएफ राशि अंशदाता द्वारा अग्रेषित की जाती है तो जो तिथि को प्राप्ति के महीने का पहला पाँच दिन माना जाएगा, यदि लेखा अधिकारी द्वारा उस महीने के पाँचवें दिन से पहले प्राप्त किया जाता है। और तीसरा जो ऑप्शन दिया गया if PF amount is forwarded by the subscriber and is it is received on the और after the fifth month fifth day of the month the date shall be deemed to be the first day of the next month. तो इस केस में क्या है, चार तीनों ऑप्शन क्या है सही है। भविष्य निधि पर जो ब्याज है उसके संबंध में क्या है, ये तीनों कथन जो है वो सही है। अब नेक्स्ट है in case of both spouse and government servant children education allowance reimbursement is admissible to. तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया कि यदि पति और पत्नी दोनों ही सरकारी सेवक हैं तब जो बाल शिक्षा भर्ती प्रतिपूर्ति है किसको दिया जाएगा? तो क्या है, दोनों में से किसी एक को दिया जाएगा। तो सही आंसर हो जाएगा any one of them, any one of them क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है what is the maximum period of leave on average pay at a time that a railway servant may be granted. तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है किसी भी रेलवे कर्मचारी को औसत वेतन पर छुट्टी कितने दिनों के लिए, मैक्सिमम कितने दिनों के लिए दी जा सकती है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा 180 डेज हो जाएगा। क्या आंसर सही है? इसका आंसर सही 180 डेज जाएगा और आंसर जो है नायर द्वारा भी आंसर 3 दिया गया है। नेक्स्ट है after retirement of a railway employee a chargesheet to him can be issued only by. तो जो भी कोई भी रेलवे कर्मचारी क्या है वो रिटायर्ड हो चुके हैं तो उनको जो चार्जशीट देना है वो सिर्फ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया द्वारा दिया जा सकता है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? भारत के राष्ट्रपति इसका सही आंसर हो जाएगा। रेलवे कर्मचारी की सेवानिवृत्ति के बाद उसे चार्जशीट केवल किसके द्वारा दिया जा सकता है? भारत के राष्ट्रपति द्वारा। नेक्स्ट है up to which period after child birth paternity leave can be granted. तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि बच्चे के जन्म के किस अवधि तक पितृत्व अवकाश दिया जा सकता है। मतलब किसी भी रेलवे कर्मचारी का अगर कोई बच्चा जन्म लेता है तो उस केस में उसका जो पैटर्निटी लीव है क्या होगा, कितने दिनों तक ग्रांट किया जा सकता है। तो क्या है छः महीने के भीतर तक क्या हो सकता है, उसे पैटर्निटी लीव दिया जा सकता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है which is correct in relation with the railway servant H O E R rule, यानी hour of work and period of rest rule 2005। तो इसके अगेंस्ट में क्या सही है? तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है all employment of railway servant except those excluded from purview of hour of employment and regulation are assumed to be continuous. तो ये क्या है, सही है। अब दूसरा ऑप्शन देख लेते हैं, employment is considered intensive when the work is of strenuous nature causing mental और फिजिकल स्ट्रेन। तो ये भी सही है कि जो भी क्या है फिजिकल और मेंटल क्या है, मेंटली हार्ड वर्क है तो उसे क्या माना जाता है, इंटेंसिव टाइप का वर्क माना जाएगा। उसके बाद क्या है, in essentially intermittent classification of employee the period of inaction of less than five minute shall be ignored. तो जो एसेंशियली इंटरमिटेंट कैटेगरी के एम्प्लॉय है उनके लिए क्या है, पीरियड ऑफ रेस्ट इनएक्शन, मतलब वो क्या है, अगर पाँच मिनट का कोई रेस्ट लेता है तो उसे इग्नोर किया जा सकता है। तो इस केस में क्या है, तीनों ही सही है। H O E R rule के अगेंस्ट में क्या है, तीनों ही सही है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, four, all of the above. Next है how much transport allowance is paid to a railway employee with disabilities. तो जो भी रेलवे एम्प्लॉय क्या है, अगर किसी भी तरह का उसे डिसेबिलिटीज है तो उसे जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलेगा double the normal rate of transport allowance. का सही आंसर क्या हो जाएगा, double the normal rate of transport allowance. इसका सही आंसर हो जाएगा टू नंबर, परिवहन भत्ते की सामान्य दर से उसे दोगुना भत्ता दिया जाएगा।
नेक्स्ट है what are the circumstances in which compassionate appointment may be made. तो क्या है कि कब क्या होता है, अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति दी जा सकती है। तो क्या है, सबसे पहला ऑप्शन दिया गया when the railway servant lose their life in the course of duty, जब क्या हो कि अगर कोई रेलवे सेवक ड्यूटी के दौरान अपनी जान गंवा दे उस केस में। दूसरा ऑप्शन दिया गया when the railway employ become crippled while in service, कि अगर कोई रेलवे कर्मचारी क्या है ड्यूटी के दौरान अपंग हो, हो जाए। या फिर तीसरा अगर दिया गया when a railway employee whereabout are not known for seven years and settled settlement dues are not paid on this account, मतलब अगर क्या है कोई कर्मचारी के अपने ठिकाने से सात साल से पता नहीं चला है और इस वजह से क्या है देय राशि का भुगतान नहीं किया गया है, तो उस केस में इन तीनों ही केस में क्या है अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति की जा सकती है। तो उसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। क्या आंसर सही हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। अब जो नेक्स्ट दिया गया है technical sanction is a sanction of the competent authority in case of which type of estimate. तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया कि जो टेक्निकल सैंक्शन हो किस तरह के एस्टिमेट में दिया जाता है। तो इसका सही आंसर जो, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, टेक्निकल एस्टिमेट जो है, technical sanction is a sanction of the competent authority in case of which type of estimate. तो यहाँ पे पूछा गया है कि टेक्निकल सैंक्शन है वो किस तरह के एस्टिमेट में दिया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डिटेल्ड एस्टिमेट। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, डिटेल्ड एस्टिमेट जो दिया है NAIR की तरफ से भी दिया गया है, क्या है डिटेल्ड एस्टिमेट है जिसमें तकनीकी स्वीकृति यानी टेक्निकल सैंक्शन चाहिए होता है। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है which is not correct about charge expenditure. जो चार्ज एक्सपेंडिचर के केस में क्या है, चार्ज एक्सपेंडिचर क्या सही नहीं है। तो पहला ऑप्शन दिया गया है it is a voted by the parliament, दूसरा ऑप्शन दिया है the salary allowance and pension are charge expenditure, तीसरा दिया it is known as non votable expenditure, तीसरा दिया है expenditure is charge on the consolidated fund of India. तो इसका सही आंसर क्या होगा, it is voted by the parliament. ये क्या है, करेक्ट नहीं है, ये क्या है, करेक्ट नहीं है। सही आंसर क्या हो जाएगा, एक, आंसर नंबर वन हो जाएगा। अभी क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया in exercise of their financial power the sanction authority must follow the principle. तो अगर क्या है किसी भी फाइनेंशियल पावर में कोई भी ऑफिसर हैं तो उसको जो सैंक्शन अथॉरिटी बनाई गई तो उसके केस में उसका कुछ प्रिंसिपल है जिसको उसको फॉलो करना पड़ता है। पहला ऑप्शन दिया गया the expenditure should not be more than required, दूसरा ऑप्शन दिया गया every employee should exercise the same vigilance as a person of ordinary prudence would exercise by sorry for his own money और तीसरा है no authority should sanction expenditure for its own advantage. इसका सही आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द क्वेश्चन कहने का मतलब है कि वित्तीय सिद्धांतों के मामले में किन किन वित्तीय शक्तियों का जो प्रयोग करते हैं, उस केस में जो वित्तीय सिद्धांत है कौन कौन से नियम का पालन करना चाहिए। तो सबसे पहला नियम जो है, व्यय आवश्यकता से अधिक नहीं होना चाहिए। जितना भी हमको एक्सपेंडिचर करना है, व्यय करना है तो उसके केस में क्या है, वो आवश्यकता से मतलब नॉर्मल जितना भी उसका लागत है उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। दूसरा क्या, प्रत्येक कर्मचारी को उतनी ही सतर्कता बरतनी चाहिए जितनी सामान्य विवेक का व्यक्ति अपने स्वयं के धन के लिए खर्च करता है। मतलब रेलवे का जो पैसा है हमको उसी तरह खर्च करना पड़ेगा जिस तरह हम अपना पैसा मान के उसको खर्च करते हैं, सावधानी बरतते हैं उस तरह। तो और तीसरा ऑप्शन दिया है किसी भी पदाधिकारी को अपने फायदे के लिए खर्च की मंजूरी नहीं देनी है। तो इस केस में क्या है, ये तीनों ही सही है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑल अबव द अबव. अब क्या है, इसमें क्वेश्चन पूछेगा which statement is correct in relation to GFR, general finance rule जो है जीएफआर क्या है, जनरल फाइनेंस रूल। तो इसका देखिए यहाँ पे दिया हुआ ऑप्शन पहला GFR stand for general finance rule, तो ये बिल्कुल सही है। दूसरा है vote on account is an interim permission to spend money when an appropriation bill is taking time to pass through the parliament. और तीसरा ऑप्शन दिया गया every authority who can impose a fine shall ensure that it is realised and deposit with the government. तो तीन ऑप्शन दिए गए हैं, ये तीनों क्या है, सही हैं। एक बार हम एक्सप्लेन कर देते हैं कि जो वोट एंड अकाउंट का जो पैसा खर्च करने का जो अंतरिम अनुमति है, जब भी क्या है, जब विनियोग या विधेयक को संसद से पारित होने के में जो समय लग रहा हो उसमें कर सकते हैं। और तीसरा जो है, हर वो पदाधिकारी जो जुर्माना लगाता है उसका जो पैसा जमा होगा वो सरकार के पास जमा किया जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उसके बाद है irrespective of the purpose of for the work land is taken up to permanently the acquisition cost of the land is book to. तो यहाँ पे क्या है कि चाहे किसी भी उद्देश्य से भूमि को हमेशा के लिए अधिग्रहित किया गया हो, भूमि का जो लागत होगा उसे कहाँ बुक किया जाएगा, उसे कैपिटल में बुक किया जाएगा। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। और लास्ट में है कि the control of parliament over railway finance and policy is exercise through. तो जो कंट्रोल ऑफ द पार्लियामेंट है, मतलब रेल वित्त और नीति का पर संसद का नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है, तो इसका सही आंसर होगा ऑल ऑफ द अबव, सारे के द्वारा किया जाता है। Periodical examination of work by railway conviction committee के द्वारा, examination of estimate by estimate estimate committee के द्वारा, और जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है serving national railway users consultative council. तो इन तीनों के द्वारा क्या होता है, रेलवे फाइनेंस एंड पॉलिसी को जो एक्सरसाइज किया जाता है। तो थैंक यू दोस्तों, होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।